हलो फ्रेंड, वेलकम टो करंट एक्जाम यूटूब चैनल, रासी ग्रूपडी एक्जाम 2000 गुनी, जी हाँ आपके जो 2000 गुनी इसके अंदर वेकेंसी निगलिए ग्रूपडी के अंदर जानेंगे इस व्यूडियो के अंदर उसके एक्जाम की डेट क्या होगी, साथ ही जान पूप डीका जो रजिस्टेशन के लाश्ट डेट थी वो आपकी 12 अप्रेल 2019 दी गई थी जो आपकी complete हो चुकिया है इसके अंदर करीब करीब किस जोन से किते फॉम बरे गए हैं बात करें सबसे ज्यादा फॉम आपके डैली जोन से बरे गए हैं जी हाँ डैली जोन से आपके सबसे ज्यादा फॉम बरे गए हैं और बात की जाए सबसे ज्यादा कमप्टिशन की तो सबसे ज्यादा कमप्टिशन आपको इलाबाद जोन क के अंदर देखने को मिलने वाला है और सबसे कमप्टिशन आपको मुंबई जोन के अंदर देखने को मिलेगा तो यह तो हो गई आपकी नॉर्मल बात आप बात कर लेते हैं उसकी जोन से किते फॉम बर गए हैं लेकिन इससे पहले आप से चोटा सा सवाल है आप हमें कमेंट वोक्स में बताइए जो 2019 के अंदर किया जा रहा है किरिकेट विसक अपका वो इसका आइजन किस देश के अंदर किया जाएगा आप एमें कमेंट बोक्स में जरूर बताएए अब बात कर लेते हैं किस जोन के अंदर किते फोम बरे गएं सबसे पहले बात के लिए जाए मिलेगा वो 112 में student का आपको competition देखने को मिलने वाला है बात की जाए दूसरे zone की तो दूसरा zone zone है आपका जैपूर zone तो जैपूर zone के अंदर जो आपकी vacancy थी वो 5940 vacancy थी और इसके अंदर जो आपके total registration हुए है वो आपके 9,16,277 registration यहां से हुए है और इस पर एक seat पर competition की बात की जाए तो 183 विद्यारत इस पर आपको competition देखने को मिलने वाला है बात की जाए तीसरे zone की तो तीसरा zone है आपका बिसलपर zone जी हाँ बिसलपर zone से आपके जो seat थी आपके जो 1664 seat थी और इसके अंदर आपके जो form registration हुए है वो है 2,181,211 registration यहां से हुए है और इसके अंदर बात की जाए एक seat पर competition की तो आपके 170 विद्यारतियों का competition आपको देखने को मिलने वाला है इसके बात की जाए next zone की तो वो है हाजीपूर जोन जी हाँ हाजीपूर जोन से जो आपकी वेकेंस से थी वो 3563 वेकेंस से यहां से थी और इसके अंदर जो आपका total registration है हाजीपूर से वो 5,35,340 विद्यारतियों ने यहां से registration किया है और एक seat पर competition की बात की जाए तो यहां पर 161 विद्यारतियों का आपको competition देखने को मिलने वाला है बात की जाए next zone की तो next zone है आपका गुरपूर जोन गुरपूर जोन की बात की जाए तो यहां पर आपको जो seat है वो आपकी थी 4002 seat थी और इसके अंदर जो registration है है वो 6,282,825 विद्यारतियों ने यहां से registration किया है और एक seat पर competition की बात की जाए तो 155 विद्यारतियों का यहां पर competition देखने को मिलेगा next zone की बात की जाए तो next zone है आपका डेली जोन जी हम जो डेली जोन आपका next zone है इसके अंदर जो आपकी vacancy थी वो थी 13,153 vacancy थी यहां से और इसके अंदर जो आपके total registration है आपके total registration है गुनिस लाग 3,739 registration है यहां से हुए एक seat पर competition की बात की जाए तो 144 विद्यारतियों का यहां पर competition आपको देखने को मिलने वाल है अभी तक आपने वीडियो को like नहीं किया है तो like कर दीजे साथ ही चैनल को subscribe कर दीजे next zone है आपका जबलपूर जोन जी हाँ जबलपूर जोन की बात की जाए तो जहाँ पर आपके seat थी वो होती 40,19 seat और इस पर आपके जो registration हुए है वो 5,28,589 सी registration यहां से हुए है और एक seat पर competition की बात की जाए तो 131 विद्यारतियों का competition आपको देखने को मिलने वाला है next zone आपका आता है बुनेस्वर जोन जी है बुनेस्वर जोन से जो आपके seat थी यहां पर थी 25,255 seat यहां से थी और इसके अंदर जो बात की जाए total registration की तो 3,18,53 विद्यारतियों नहीं तरेपन विद्यारतियों नहीं यहां से registration किया है और यहां पर एक seat पर competition की बात की जाए तो 124 विद्यारतियों का आपको यहां पर competition देखने को मिलने वाला है next zone की बात की जाए तो गुवाटी zone की गुवाटी zone के अंदर जो आपके seat थी वो 2844 सीटे थी और इसके अंदर जो बात की जाए कि आपके total registration की तो 3,22,814 विद्यारतियों नहीं यहां से registration किया है और एक seat पर competition की बात की जाए तो 122 विद्यारतियों का यहां से आपको competition देखने को मिलेगा next zone आपका आता है kolkata zone जी हां kolkata zone के अंदर जो आपकी seat थी वो आपकी 10,883 पोश्ट थी यहां से और इसके अंदर जो registration हुए वो second number से सचे जादा हुए 11,64,882 विद्यारतियों यहां से registration किया है और 107 student का यहां पर एक seat पर आपको competition देखने को मिलने वाला है next zone है आपका सिकंद्राबाद zone जी हां सिकंद्राबाद zone से आपकी जो seat थी वो आथी 9,328 seat और इसके अंदर जो आपके registration हुए है 9,48,418 registration हुए है और इसके अंदर जो आपको एक seat पर competition देखने को मिलेगा वो आपको 101 विद्यारतियों का competition देखने को मिलने वाला है अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दीजिए इसके बाद में आपका जो zone निकल कर आता है वो आपका आता है कौलकता zone जी हां जी हां कौलकता zone के अंदर जो आपके seat थी 9,414 seat थी जो इसके अंदर आपको जो रेजिस्टेशन हुए है वो है चाल लाख चोराण वाजाद दो सो सततर रेजिस्टेशन यहां से उड़ रह हुए है और एक seat पर competition की बात की जाए तो 100 विद्यारतियों का आपको competition देखने को मिलने वाला है वहीं बात की जाए आपको Central Railway Mumbai की तो इसके अंदर जो आपका seat थी मुंबई से वो आपकी 9,345 seat थी और इसके अंदर जो आपके रेजिस्टेशन हुए है वो आपके 9,7,390 रेजिस्टेशन यहां से हुए है आपको 97 विद्यारतियों का कमपूरे선 देखने को मिलने वाला है इसके बाद में बाद की जाए चेने जोन की तो 5009hésitez जोन के बात की जाए नеख ज़ा गो आपका 911 से सीटे थी हैं आके लाक सतर अजार Fifa यहां पर आपकी वापक उम्बई जोन के अंदर आपके जी traffic तहीung आपके 10374 सीथे और इसके बात पर को सते वहई है नो लाग नताद वाजार चैनल की त्डाइक रीश्टर सब्सक्राइब हुए और इसके पर देखने को अब बात कि जाए इसकी जो एक्जाम की डेट की तो इसकी एक्जाम की डेट है वो आपको जो जो नोटिफिकेशन निकला था आपको 23 फ़री 2019 को उसके अंदर बताया गाता है जिसके एक्जाम की डेट हो सितंबर से लेकर अक्टॉमबर 2019 के अंदर हो सकती है आपको बता दो आपकी जो एक्जाम है आपको multiple shift के अंदर होने वाली है जैसा कि नोटिफिकेशन में बताया गाता आपके अगर multiple shift के अंदर होती है तो इसकी जो डेट निकल कर आ रही है तो वो सितंबर से लेकर और अक्टॉमबर 2019 तक रहने वाली है बात की जाए इसके एक्जाम की सेंटर की तो एक्जाम के सेंटर के अंदर जैसा अगर students की संक्या जादा हो जाती है तो students को अपने जो जो zone से फॉर्म लगाए उस zone से अलावा भी आपको दूसरे states के अंदर एक्जाम के लिए जाना पड़ सकता है क्योंकि जो 2018 के अंदर 153 सिप्टों के अंदर एक्जाम हुई थी सितंबर से लेकर दिसंबर 2018 के अंदर उसके अंदर विद्यारती को दूसरे states के अंदर जाना पड़ा था तो इसमें भी ऐसा हो सकता है कि आपको अपने zone से अलावा दूसरे states के अंदर जाकर एक्जाम देनी पड़े और बात की जाए आपके एडमिट कार्ड की तो एडमिट कार्ड जो रेलवे ने प्रोवाइड कराता है आपके एक्जाम के सिर्फ 4 दिन पहले प्रोवाइड करा ने पहलादा तो ये अपर चोटीश इंफ्रमिशन की फॉर्म भड़े गए गया है और अपके रेजिट्र संवेक्र इड़न कार्ड आप वने के वाले już को रिमिट कार्ड कब तक एश्यू हो जाएंगे लेकिन अभी तक आपने वीडियो को लाइक तो लाइक कर दीजिए और अगर आपको किसी परकार की डाउट है तो आप हमें कमेंट वोक्स में जरूर पूँछ सकते हैं